रीट के विद्यार्थी की यह हालत हो गई है कि अब रीट मोटिवेशनल वीडियो इस नाम से यूट्यूब पे लोग हैं जो सर्च किए जा रहे हैं। या तो मोटिवेशनल वीडियो सर्च कर लो रीट के, या फिर अध्ययन कर लो। नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं आपका दोस्त Kavi Aadi Ganesh। प्रारंभ करते हैं बाल_विकास_एवं_शिक्षा_शास्त्र की अपने क्लास 32। आज के इस वीडियो के अंदर हम व्यक्तित्व की बात करेंगे, व्यक्तित्व के अर्थ और व्यक्तित्व की परिभाषाओं के। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब कर ले चैनल को, ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहे जो कि उपयोगी है। हम छोटे-छोटे रूप में देखेंगे और तमाम चीज़ें हैं जो कंप्लीट कर लेंगे। प्लेलिस्ट के अंदर आपको एसएसटी का टॉपिक वाइज बेहतरीन प्रश्नों की व्याख्या सहित आपको कंप्लीट सिलेबस की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वो देख लें आप। साइकोलॉजी के टेस्ट सीरीज है बहुत सारी, वो देख लें। इंग्लिश का कंप्लीट कोर्स है, वो देख लें। तमाम चीज़ें आपको बहुत बेहतरीन तरीके से निःशुल्क प्लेलिस्ट में दी गई है। प्रारंभ करते हैं व्यक्तित्व की। आप अवगत हैं व्यक्तित्व से, कई बार पढ़ चुके हैं, लेकिन एक बार और अच्छे से सुन लेंगे तो आपका व्यक्तित्व वाला ये व्यक्तित्व का अर्थ और व्यक्तित्व की परि <coughs> माफ़ कीजिएगा, व्यक्तित्व की परिभाषाएं तैयार हो जाएगी। देखिए व्यक्तित्व क्या है, अंग्रेजी का जो Personality शब्द है इसका क्या है, हिंदी रूपांतर है। तो जिसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा के पर्सोना शब्द से हुई है। लैटिन भाषा का कौन सा शब्द है, पर्सोना शब्द है, इससे हुई है, ठीक है। और इस पर्सोना का अर्थ क्या है, नकाब या मुखौटा या क्यों कहें नकली चेहरा। इसका व्यक्ति के आंतरिक रूप से कोई लेना देना नहीं था। ये प्राचीन काल की बात है, आंतरिक रूप से कोई लेना देना नहीं था। बाहरी रूप से जो उसको दिखता था ना कि हाँ ये बिल्कुल हट्टा कट्टा है और गोरा चिट्टा, यार क्या Personality है इसकी। लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ, व्यक्तित्व के अंतर्गत व्यक्ति के आंतरिक रूप को भी शामिल किया जाने लगा। उसके गुणों को, उसके सामाजिक गुणों को, मानसिक गुणों को, उसकी रुचि क्या है, किस तरीके से वो बिहेव करता है, उस चीज़ को भी शामिल किया गया। शॉर्ट में देखें तो प्राचीन समय में व्यक्तित्व के अंदर क्या चीज़ें शामिल थी, किन चीज़ों पर फोकस किया जाता था, बाह्य रूप पर या यूं कहें शरीर रचना पर, दिखने में कैसा है, देखते पता लगा लेते थे कि इसकी Personality इस प्रकार की। लेकिन आज के समय में, आधुनिक समय में क्या हो गया, आंतरिक चीज़ें भी देखते हैं और बाह्य भी।
दोनों चीज़ों को मिलाकर या यूं कहें सर्वांगीण विकास के आधार पर निर्धारित किया जाता है कि किसकी Personality किस प्रकार की है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये बात समझ में आ गई होगी। ठीक है, अब देख लेते हैं व्यक्तित्व की परिभाषाएं। कई बार कथन दे दिया जाता है और पूछ लिया जाता है कि ये किसका कथन है। जो कुछ प्रमुख कथन है और बार-बार जो पूछे गए हैं उनको देखते हैं। यूँ तो कई सारी परिभाषाएं हैं। गिलफोर्ड महोदय क्या कहते हैं व्यक्तित्व से संबंध में कि व्यक्तित्व व्यक्ति के गुणों का समन्वित रूप है। गिलफोर्ड क्या कहते हैं, व्यक्तित्व क्या है, व्यक्ति के गुणों का समन्वित रूप है। वहीं वॉटसन क्या कहते हैं, हम जो कुछ करते हैं ना वही व्यक्तित्व है। हम जो कुछ भी कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, बुरा काम कर रहे हैं, किस प्रकार से क्या कुछ कर रहे हैं, तो वो सारा का सारा व्यक्तित्व है। यानी कि जो कुछ भी करते हैं ना उसी अनुरूप अपना व्यक्तित्व है जो निर्धारित कर लिया जाता है। ये कहते हैं वॉटसन महोदय। आइजेनिक क्या कहते हैं, ध्यान से सुनिएगा कि व्यक्तित्व व्यक्ति के चरित्र, चित्त, प्रकृति ज्ञान, व्यक्तित्व क्या, व्यक्ति का चरित्र, उसका चित्त, प्रकृति का ज्ञान, शक्ति तथा शरीर गठन का करीब करीब एक स्थायी एवं टिकाऊ संगठन है। इन तमाम चीज़ों का एक स्थायी और टिकाऊ संगठन है जो वातावरण में उसके अपूर्व समायोजन का निर्धारण, वातावरण में समायोजन के लिए जो निर्धारित करते हैं जो तत्व है वो सारी की सारी चीज़ें हैं जो स्थायी और टिकाऊ, टिकाऊ संगठन है। और ये क्या करते हैं, वातावरण में अपूर्व समायोजन का क्या करते हैं, निर्धारण करते हैं, वही क्या है, व्यक्तित्व है। ये कहते हैं आइजेनिक महोदय। वुडवर्थ क्या कहते हैं, वुडवर्थ की कई बार परिभाषा पूछी जाती है। वुडवर्थ कहता है कि व्यक्तित्व व्यक्ति के व्यवहार की एक समग्र गुणात्मकता है। व्यक्तित्व क्या है, व्यक्ति का जो व्यवहार है उसकी ये क्या है, समग्र है, बिल्कुल पूर्ण रूप से कंप्लीटली क्या है, गुणात्मकता, यही क्या है, व्यक्तित्व है। आलपोर्ट की भी कई बार परिभाषा पूछी जाती है, तो आलपोर्ट कहते हैं कि व्यक्तित्व है व्यक्ति के भीतर उन मनोदैहिक गुणों का गतिशील या गत्यात्मक संगठन है जो वातावरण में उसके अपूर्व समायोजन को क्या करता है, निर्धारित करता है, आलपोर्ट कहते हैं। बोरिंग क्या कहते हैं आखिर में, इनकी परिभाषा भी देख लेते हैं। बोरिंग कहते हैं कि वातावरण के साथ सामान्य एवं स्थायी समायोजन ही व्यक्तित्व है। कि वातावरण के साथ, एनवायरनमेंट के साथ सामान्य एवं स्थायी जो समायोजन करता है ना, वही क्या है, व्यक्तित्व है। ये कहते हैं बोरिंग महोदय। तो आज के इस वीडियो के अंदर हमने अर्थ देखा व्यक्तित्व का, परिभाषाएं देखी। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी प्रकार के यूजफुल छोटे-छोटे पार्ट में करते करते कंप्लीट साइकोलॉजी अपनी हो जाएगी। फिर मिलता हूँ।